मुझफर पूर जीले के सक्रा थाना छेतर से आ रहे है बड़ी खबर सराब माफिया के घर से 700 लिटर अवेद सराब की खेप जबत ता खाना बना कर रखाता सराब बताना चाहेंगे मुझफर पूर में सराब मामले में पुलिस की बड़ी कारवाई सराब माफिया के नेटवर्क को तोडने में लगी पुलिस ने सराब की तसकरी करने वाले का एक गिरोह के घर से 700 लिटर अवेद सराब की खेप के साथ गिरफतार किया वहीं 6 फिट गड़े बना कर शिपाया गया था सराब की खेप को सकरा ठाना शेतर की पुलिस की कारवाई में मिली है यह बड़ी सफलता सराब का कारोबर करने वाला आरोपी रविंदर पास्वान को किया गया है गिरफतार वहें मामले में पुलिस की टीम सराब के नेटवर्क को भी तोड़ने को लेकर अब बड़ी कारवाई में जुट गई है और अन सहयोगीओं को भी गिरफतारी करने के लिए कारवाई में जुट गई है सकरा पुलिस सक्रा थाना पुलिस की कारवाई में मिले है ये बड़ी सफलता तो कहीं ने कहीं 700 लेटर सराब किस परकार से टैकिंग और वोतले रखी गई है जो तस्वीरों से साथ है यहां बिहार में सराब परतीबंद लगने के बावजूद भी इस परकार की चोरी छिपे सराब माफियाओं दवारा कुकेत किया जा रहे हैं जिसे कहीं ने कहीं सक्रा पुलिस की बड़ी काम्यावी कहेंगे कि यहां सराब माफियाओं छुपने से छुप नहीं सकती क्योंकि इन्हें पुलिस उजागर कर मेडिया के सामने में रखते हुए उचित कारवाई करते हुए दोसियों को जील भेज रहे हैं तो कहें न कहें मुझफर पूर जीले के सक्रा थाना की बड़ी कामियावी पंकज कुमार सिंग की रिपोर्ट आखो देखी करते हैं आखो देखी कि भार्पूर पेठिया ग्राम में रविंदर पासबान के रहां डारू का एक बहुत बड़ा जखीरा पड़ा हुआ है हम लोगों ने इस गुप शुचना के आधार पे छापे मारी की छापे मारी में रविंदर पासबान के घर और साथी साथ उनके घर के पीछ इस्तित बासवारी में, करीब 6 फुट गढ़े के भीतर से बहुत बड़ा, करीब 700 लीटर का हम लोगों को दारू का खेब बरामत किया गया, इस दारू के खेब के हम लोगों ने बरामत किया और शाथ ने रविंदर पासवान एवं अन्नी को, जो भी इस दारू के रैकेट से जुरह हुए लोग हैं, उनको प्रात्मिकी करके अग्रेतर अनुसंधान किया है, हम लोग जल्द ही है, human intelligence और technical intelligence की मदद से, इस पूरे धारू के जखीरे के पीछे, जो जो लोग संदित हैं, उनका उद्वेधन करके इस पूरे कांड को लोजिकल कंक्लूजन की तरफ लेके अभी सर कितने अदमी को गिरफतार हुए हैं, अभी गिरफतारी एक की हुई है, जो जिनके घर से ये शराब बरामद हुआ है, और जो इस पूरे शराब के लिए शराब को मंगा कर सप्लाई करके इस पूरे कांड के मुख्यारों की जो बताए जाता है, आख वेज गनियें आखों देखी,